गैस अब भरावा क्या का?
अच्छा पिस्सा कोनी पिस्सा वालो रोलो चाले है।
हाँ। पैसा रो चल मजदूरी है कोई की। हम्म।
अच्छा उम्मीद है कि बहू आवेगी जद लेव देवेगी? उम्मीद है?
हाँ के बेरो वे देवे कौन देवे।
मतलब आजकल वाली बहुआ लेव कम ही देवे करे हैं?
हाँ हाँ।
तो उम्मीद है थाने भाई आजकल वाली बहू आवेगी लेव देवेगी?
मुश्किल है।
मन उम्मीद है थाने ही देना पड़ेगो हैं?
हाँ।
यूँ पहला पहला पक्को बन जाओ तो ठीक है।
हाँ।
है? तो मटकी तो मायता खाली पड़ी हो थारी हैं? मटकी थारी खाली पड़ी।
पानी टूटी लागी कोनी मटकी तो खाली रही।
अच्छा पानी वाली ड्यूटी लागी कोनी? है। और देसी रहना देसी खाना देसी पीना। नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है। कैसे हो दोस्तों? I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सभी को मेरी ओर से सुबह की राम राम नमस्कार गुड मॉर्निंग। दोस्तों अभी मेरी यात्रा चल रही है राजस्थान के पश्चिम क्षेत्र की और आप लगातार मुझे देख रहे हो। अब मैं हूँ राजस्थान के बीकानेर ज़िले में और बीकानेर ज़िले में जो पुराने कल्चर है ओल्ड कल्चर है आपको पता है कि मैं हमेशा के लिए जो राजस्थान के पिछड़े पुराने कल्चर ओल्ड कल्चर जो village एक्सप्लोर के वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ और धार्मिक स्थल के वीडियो आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो आज ऐसे ही मैं एक ढाणी में आया हूँ जहाँ पे बहुत ही पुरानी कला से बनाया हुआ एक गोबर से लिपा हुआ घर और यहाँ पे महिलाओं के संघर्ष और जो पुरुष हैं उनके संघर्ष कठिन संघर्ष क्या इनकी व्यवस्था है कैसा इनका रहन सहन है आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें इस वीडियो को मिस ना करें और लगातार इस वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो में हम सारी समस्या जानने का प्रयास करेंगे और इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप अपने फेसबुक पेज पर अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। मैं आपका अपना संतोष बिश्नोई Santosh Sathi यूट्यूब और फेसबुक पेज से। चलो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जो पीछे घर हैं यहाँ पे रहने वाले ओनर हैं इस घर के तो उनसे बातचीत करके और आपके साथ में शेयर करूंगा। चलो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप देख रहे हो बहुत ही पुराना घर है और जो देख रहे हो गोबर से लिपा हुआ और डिजाइनदार है मतलब बहुत ही डिजाइनदार है। जो अब ये पास में आप मकान देख रहे हो तो ये पीएम योजना के तहत इनका घर बना है मतलब किसी भाई का और का है। और इन माताजी का घर जो आप सामने देख रहे हो ये है और इधर देखे तो ये किसी और भाई का घर है इन मतलब पीएम योजना के तहत बना हुआ घर है और ये बहुत ही डिजाइन है। तो, तो मैं माताजी से थोड़ी बातचीत करूंगा। माताजी इधर हो जाइए थोड़ी सी यहाँ यहाँ पे आइए।
मैं भाई बात को नहीं करनी।
हाँ माताजी राम राम।
राम राम।
अच्छा आप शुभ नाम क्या है?
बालू देवी।
बालू देवी।
हम्म।
बालू देवी जी मतलब ये घर है जो आपने बनाया है?
ये आपका ही बनाया है।
अच्छा मतलब ये डिजाइन बनाया है ये किसने बनाया है?
ये डिजाइन बनवाया था।
अच्छा बनवाया था खुद नहीं बनाया है या किसी और से?
हम्म। और से बनवाया था।
अच्छा और से बनवाया था। मतलब घर में तो ये लड़कियां लड़के मतलब स्कूल जाते हैं वो डिजाइन के शौकीन होते बना लेते हैं वो।
हम्म। वो नहीं बनावना मोटा बना हम्म।
अच्छा बनानो नहीं आवे ये वास्ते बनवायो थे। वो कितो पुरानो घर है अगर आप देखा तो?
हाँ।
घणे पुरानो पचास साल पुरानो है।
अच्छा पचास साल पुरानो घर है।
हम्म।
और अगर थे देखो मतलब इन्हें ले लीपणो पड़ा है गोबर है ना?
हाँ।
अभी ताजो थारो गोबर लीपड़ो है। तो मतलब कितने कितने टाइम इन लीपणो पड़ा है?
हाँ। ये मैं साल में दो बार।
साल में दो बार लीपणो पड़ा है।
हम्म।
और मिट्टी वगैरह जकी आ मिट्टी थे लाग रही है इन बा मिट्टी कठों ले गया हो?
बहुत कुंडा हूँ लियावा कटका टोआ मुँह।
अच्छा कुंडा हूँ मतलब ले गया हो कितनी दूर ले गया हो?
बिंदु लियावा दो तीन किलोमीटर।
दो तीन किलोमीटर मतलब सर पे ऊंचा के ले गया हो।
हाँ।
वाह यार बहुत संघर्ष है आपका। मतलब आप सर पे ऊंचा ऊंचा कर लेके आते हो। और ये बना है ये क्या बना है आप आके बताइए ये जो गेट लगा है छोटा सा।
ये बकरियां के बच्चों का है।
अच्छा जो बकरी के छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो उसको इसके अंदर रखते हो?
हाँ।
अच्छा ये खुल सकता है क्या?
हाँ।
हाँ खोल के बताओ ना। दोस्तों ये देखो मतलब बकरी इसके अंदर रखते हैं। देखो अच्छा इसके अंदर रखते हो।
बच्चे
अब तो नहीं रखते होंगे।
अब तो कोनी।
अच्छा अब बकरियां है क्या आपके पास?
हाँ।
कितनी बकरियां हैं?
है चार पांच बकरी।
अच्छा चार पांच बकरी है, ज़्यादा नहीं है ना?
हम्म हम्म।
तो दोस्तों ये आप देख रहे हो बहुत ही पुराना घर है और मिट्टी से बना हुआ घर है और यहाँ पे आगे बनाया गया है। तो चलो माता जी अंदर चलते हैं, थोड़ा अंदर से देखते हैं। चलो दोस्तों ये देखो बहुत ही सुंदर डिजाइनदार ये गेट मोस्ट वेलकम द्वारा बनाया गया है। देखो इसके अंदर जैसे ही प्रवेश करते हैं बहुत ही सुंदर नज़ारा देखने को मिलता है। जैसे ही आप देखोगे यहाँ पे तो देखो कितना सुंदर है। तो माता जी वहाँ पे बैठिए आप एक बार। जो हमेशा के लिए महिलाओं का एक स्थिर जगह होती है चूल्हा, चूल्हे के पास ही ओपती है ना। तो वो कहते नहीं महिला चूल्हे के नहीं ओपे है ना।
हाँ।
तो वो चूल्हो है मिट्टी रो बनाईडो है, इनमें पानी गर्म हो रहा है।
हाँ।
अच्छा पानी गर्म हो रहा है। तो मतलब वो चूल्हा आजकल तो गैस की व्यवस्था होगी, गैस भी मिलने लग गया।
गैस अब भरावा क्या का?
अच्छा पिस्सा कोनी, पिस्सा वालो रोलो चाले है।
हाँ। तीस रोज चल मजदूरी है कोई की।
अच्छा तो मतलब थारे आदमी का काम करे?
आदमी बकरी चरावे।
अच्छा बकरी चरावे और बकरी चार पांच ही है।
हाँ। हाँ।
अच्छा आ बात है। तू थारे लड़का है?
लड़को एक है दो लड़की है।
अच्छा लड़को कहीं काम करे?
की कोनी करे घरे सुत्या है।
कितना उम्र में है?
हो गयो बीस साल को।
अच्छा बीस साल को हो गयो। अस्ता कोई काम मिलियो को नहीं।
हाँ।
आ बात है। तो गैस टंकी अभी कह रही है कि राजस्थान सरकार फ्री भी दे रही है।
हाँ। फरी तो देरी होगी हम तो बेरो कोनी।
अस्ता ये बेरो को नहीं थाने। तो अभी जो महंगाई राहत कैंप लाग रहे है बिन माई कोई थाने सुविधा मिली प्राप्त हुई?
हाँ। की कोनी मिले बंद।
अस्ता कोई सुविधा प्राप्त नहीं हुई।
हाँ।
तो दोस्तों माता जी आप देख रहे हो इनका जो ये जीवन है और जो अगर वो घर लिंपो हो तो थे ही लिंपो और टाबरा बहू वगैरह कोनी?
मैं ही लिपा। बहू आई कोनी अभी करना है कौन छोरा।
अस्ता अस्ता परणायो कोनी।
हम्म।
अच्छा उम्मीद है कि बहू आवेगी जद ले देवेगी? उम्मीद है?
हाँ के बेरो भेज
मतलब आजकल वाली बहुआ लेव कम ही देवे करे हैं?
हाँ हाँ।
तो उम्मीद है थाने भाई आजकल वाली बहू आवेगी लेव देवेगी।
मुश्किल है।
मन उम्मीद है थाने ही देना पड़ेगा हैं?
हाँ
यूँ पहला पहला पक्को बन जाओ तो ठीक है है नहीं?
हाँ हाँ।
तो दोस्तों थे देख रहे हो माता जी बहुत ही सुंदर सुंदर बातें आप कर रहे हैं और बहुत ही पुरानो कल्चर है और देखो किस प्रकार गेडा पे गेट है जो ऊपर पेंटिंग की गई है और बहुत ही सुंदर नज़ारा आप देखने को मिल रही है। ये पुराना गेट है, ये देखो अब खरखरी होने लग गया है, मतलब पुराना गेट है और डिजाइन बना गए हैं। तो आज के इस वीडियो को लगातार करते हैं। तो माता जी आपके पास वाला घर है, वहाँ चलते हैं, वहाँ भी बातचीत करते हैं कुछ, है ना?
चल कर लेते हैं।
हाँ, वो किसका घर है आपके पास में? वो
वो देवर का है।
वो आपके देवर का घर है। तो चलो चलते हैं, वहीं पे बातचीत और करते हैं ना। वो पीएम प्रधानमंत्री योजना से बना हुआ है क्या?
हाँ कर ले। हाँ।
अच्छा, तो चलो दोस्तों वहीं पे जाकर भी बातचीत करते हैं कुछ। और ये दृश्य है बाहर का, कुछ ऐसा मनोरम दृश्य है। और ये सामने एक झोपड़ी सी बनाई गई है, देखो खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत दृश्य है। और ये पीएम योजना के तहत बना हुआ है, प्रधानमंत्री योजना के तहत जो माताजी से बात की है उन्हीं के देवर का ये घर बना हुआ है। और ये राजस्थानी कल्चर है, देसी चूल्हा ये देखो। और यहाँ पे अब रोटियां वगैरह इनका खाना पाना तैयार हो रहे हैं। देखो मतलब क्या चमक रहे हो ये अब, किस चीज की सब्जी बना रहे हो?
तरकाकड़ी।
अच्छा, तरकाकड़ी री सब्जी, तरकाकड़ी माने खुआवला सब्जी।
हाँ।
अच्छा, ये बात है, महानता तो है ही राजस्थान में, हमेशा कोई आते हैं तो घर पर मेहमानों की पूजा के समान की जाती है। तो ये इनकी मटकी वगैरह है। तो मटकी तो मायता खाली पड़ी हो थारी, हैं? मटकी थारी खाली पड़ी।
पानी डूंटी लागी कोनी मटकी तो खाली रही।
अच्छा, पानी वाली ड्यूटी लागी कोनी। माता जी अठ हार बैठो थे, अठ बैठो आगे, अठ बैठो। मतलब मटकी खाली हस्ते पानी ड्यूटी लागी कोनी। तो पानी कठों लेके आओ थे?
हाँ।
नहर पर हूँ।
नहर को ले आवांगा पानी तो।
अच्छा, नहर तो अभी काम चल रही हो तो नहर भी खाली है अभी।
नहर तो खाली है।
अच्छा, नहर खाली है अभी, हाँ नहीं, नहर पर लेके आओ पानी।
हाँ। हाँ।
अच्छा, तो दोस्तों थे देख रहे हो अब ये रोटी पानी बना के बाद में जाके पानी लेके आओगा नहर। और नहर करीब लगभग लगभग दो किलोमीटर यहाँ से होगी है ना।
हाँ।
तो ये देसी चूल्हा है जो राजस्थानी कल्चर में आप हमेशा देख पाते हो। ओल्ड कल्चर में वीडियो बनाता हूँ तो देखो अग्नि है, अग्नि के ऊपर सब्जी वगैरह जो हो रही है, पीछे जो लकड़ियाँ हैं, और वो क्या है कुंडी, उसमें मिर्च बनाई क्या?
हाँ हाँ।
अच्छा, मिर्च बनाने वाली कुंडी है। और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा दोस्तों आप देख रहे हो। और ये जो प्रधानमंत्री योजना के तहत बना हुआ घर है, और अंदर भी देखें तो ये देखो, मतलब वाह यार, मतलब यार टीवी यहाँ पे तो हमारी नहीं लगी, ऐसी ऐसी टीवी लग रखी है अंदर, क्या बात है। मतलब बहुत ही सुंदर दृश्य है। और इनकी चारपाई वगैरह हैं जो भी अंदर, मतलब प्रधानमंत्री योजना के तहत आपको खुशियां मिली हैं, थोड़े पीछे हो जाओ ना। प्रधानमंत्री योजना के तहत खुशियां मिली है, ये घर मिला है आपको, है ना?
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, बहुत बढ़िया। आपको मतलब प्रधानमंत्री योजना के तहत ये घर मिला, अब खुशियां हो रही है कुछ न कुछ रहने के लिए, अच्छा हो गया, है ना?
ठीक।
तो दोस्तों आप देख रहे हो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। और ये सामने देखो, देखो पूजा पाठ के लिए जो भी सामने तस्वीर फोटो जो लगी है, और ये इनका जो भी सामान वगैरह है, जो ये गैस चूल्हा तो आपको मिला हुआ है, सरकार से मिला हुआ है?
हाँ, मिला हुआ है।
अच्छा, ये मिला हुआ है। तो दोस्तों ये घर है प्रधानमंत्री योजना के तहत बना है और इसके अंदर जो इनके घर का सामान है वो आप देख रहे हो। और क-, मतलब काफ़ी लोगों को प्रधानमंत्री योजना के तहत फ़ायदा हुआ है, है ना?
हाँ, मिला है, मिला है, मिला है।
काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ है, लेकिन कुछ लोग हैं जो उनको अब तक नहीं मिला है।
नहीं मिला, नहीं मिला है।
अच्छा, ये बात है। तो दोस्तों बहुत ही खूबसूरत वीडियो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। राजस्थान का बिल्कुल देसी कल्चर है और देसी रहना, देसी खाना, देसी पीना। पिछली बार मैं इनके पास में आया था तो इन्होंने कॉल किया कि एक बार वापस आए, तो मैं इनके पास आया और बहुत ही खूबसूरत वीडियो आपके साथ में शेयर किया। आप वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर जो, लाइक कर जो और कमेंट कर जो। मिलेंगे जल्द ही नई वीडियो के साथ। उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। राम राम मानजो साहब।